साल का आखिरी महीना शुरू हो गया है और इसी के साथ ठंड ने अपना असर दिखाना भी शुरू कर दिया है। मौसम में तेजी से बदलाव देखा जा रहा है। सुबह और रात में ठंड से लोगों की कपकपी छूट रही है। मौसम विभाग का कहना है कि 11 दिसंबर से एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ उत्तर पश्चिम भारत को प्रभावित कर सकता है, जिसके बाद ठंड और ज्यादा बढ़ने लगेगी। रविवार की सुबह इस सीजन की सबसे ठंडी सुबह रही, तो वहीं अब आपके रजाई गद्दे निकलने शुरू हो जाएंगे। देश भर में बढ़ती ठंड के बाद मौसम का मिजाज अब चेंज होने लगा है। कई राज्यों में घना कोहरा देखने को मिल रहा है, तो कहीं अभी से शीतलहर चल रही है। उत्तर भारत में ठंड बढ़ गई है, तो वहीं दक्षिण में बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश से वहां सब जलमग्न हो गया है। मौसम विभाग के मुताबिक तमिलनाडु, केरल, लक्षद्वीप, कर्नाटक में बारिश की संभावना है और इसके अलावा उत्तर प्रदेश और बिहार में आने वाले दिनों में घना कोहरा देखने को मिलेगा। इसी के साथ यूपी, बिहार से लेकर राजस्थान, उत्तराखंड तक भारत के राज्यों के तापमान में गिरावट देखी जाएगी। यहाँ मौसम अब तेजी से बदलता हुआ आपको दिखाई देगा। बात करें राजधानी दिल्ली की, तो दिल्ली में आज यानी 10 दिसंबर को सीजन का सबसे कम तापमान 8.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जो बीते दिन शनिवार को 8.5 डिग्री सेल्सियस था। मौसम विभाग ने जानकारी दी कि आज रविवार की सुबह इस सीजन की अब तक सबसे ठंडी सुबह रही है। तो वहीं साल के आखिरी महीने में उत्तर भारत के हिस्सों में मौसम तेजी से बदलता हुआ दिखाई देगा। सुबह और शाम के वक्त ठंड से कपकपी छूटेगी। कई राज्यों में सुबह में कोहरे की धुंध छाई रह सकती है, तो शीतलहर का प्रकोप भी अब शुरू होने वाला है। इस बीच आईएमडी ने 5 राज्यों में कोहरे का Alert भी जारी किया है। आईएमडी ने उत्तरी मध्य प्रदेश, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और मेघालय में अलग अलग इलाकों में सुबह के समय घना कोहरा छाए रहने की संभावना जताई है। तो वहीं इसके बाद उत्तराखंड की बात करें तो वहां पारा तेजी से लुढ़क रहा है। आईएमडी के मुताबिक अगले हफ्ते भर में उत्तर भारत के राज्यों में ठिठुरन और बढ़ जाएगी, यानी कि आपकी कपकपी छूटेगी। इसलिए लोगों को पहले से सतर्क रहने के लिए भी कह दिया गया है। तो वहीं आने वाले दिनों में पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमालय क्षेत्र को प्रभावित करने वाला है, जिसके बाद जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल और उत्तराखंड में छिटपुट बर्फबारी और बारिश के भी आसार दिख रहे हैं। इसके बाद मैदानी इलाकों में और ठंड बढ़ने की संभावना है। अभी के लिए फिलहाल इतना ही। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।